गुण वारिंग गुडिवर्ण देर इस्टुडेंट वलकम तू अवर काईट क्लासिस केमेश्टी क्लासिस में आपका कपश्त वागयत हैं आज हम आपको औरगनिक केमेस्टी पराने जा रहा है जिसमें की सबसे जरूरिए यह है कि और गनिक केमेश्टी का अगर श्टेडी तो आज हम लोग बेंजन के बारे में थोड़ा जानें के बेसिक आइडिया, बेसिक नौल्यजिस के बारे में क्या रटीन क्या है ऑप Busy अधि और कया और डीनी केमस्ट्री में थोड़ान्यूर्ट क्यों कि तो चलिए चैनल में बने रही है, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि बेंजिन क्या है और बेंजिन के टेलिवेट्स को कैसे पैचा रही है, ठीक है, तो यह सबसे पहली बात है, बेंजिन में क्या सबसे पहले, इसकी मॉलेकुलर फर्मूला की बात करें तो C6H6 होता है, यहां बेंजिन का अगर मॉलिकुलर फर्मूला की है, C6H6, जो कि मैंने दिखाया हूँ, इस स्टक्चर में एक कारवन यहां है, दो कारवन, तील कारवन, चार कारवन, पांच कारवन और यह छे कारवन, और इसके साथ हैड्रोजन है, 6 हैड्रोजन है, और बात यह की अग्जिस्ट कर रहा है, मतलब कि डवल बात अग्जिस्ट कर रहा है, एक अल्टरनेट पोजिस्ट कर रहा है, एक अल्टरनेट पोजिस्ट कर रहा है, यहां, अल्टरनेट पोजिस्ट कर रहा है, कि एक को छोड़ के, मिन्स सिग्मा, पाई, सिग्मा, पाई, सिग्मा, पा है इसलिए रेजोनेंस में पर्टिसिपेट करते हैं यह मौलीकुलение करता है करने का मतलब है की पाइ अलक्टोल का ६ाराइसे हल अद HTTP होता है एक जगह से दूसरे जगह जाता है इसकी को बहुत है रेजोनेंस में तो बिक सिनल का मौलीक फर्मौला यह यह इस च्टक्चर देने वाले जो सैंटिस्क थे उसके नाम ए तो यह जो आप करें तो 70 एम यू जो अगर मॉलर मास की बात करे तो 78 ग्राम पर मोल यह चीज़ यहां देंगे तो बेंडिंग का सबसे पहले मॉलिकुलर फोर्मॉरा आपको याद करवा दिया गया C6-S6 है इसके स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से दिखा हुआ आप इसको नोट कर लो को आपी में या फिर स्क्रीन सॉट लेंगे और इसके मॉलिकुलर मास और मॉलर मास 78 ग्राम में 78 ग्राम पर मॉलर मास और 78 मॉलर मास होता है अब बात आती है इसके स्ट्रक्चर देने वारे सैंटिस्ट ले कुले थे अब इसके इंपरिकल फर्मूला क्या होगा में इन का यह यह हो गया आपका मॉणिकल फर्मूला और मॉलर मॉलला तो जानते हैं जो कि सम्प्लेस्ट फर्मूला को बौलके एं Schedule ओ ने तो इसके सिगमा और पाई का कशन पूचछा जाता है कि σंख्या कि इस तर से अगर आप और दीख लेंगे तो पर आसानी से सिग्मा और पाइ बॉंड कोटके लिख सकते हैं तो इस बसी बॉंड की भाइ माऊंड करें जाय उस तर्ढें प्रेंट करने तो आपका 12 सिग्मा बॉन्ड है तो आपका 12 सिग्मा बॉन्ड है इसमें और 3 पाइब आए आती है कि इसके स्ट्रॉक्चर के साथ है इसका स्ट्रक्चर है ट्राइग और प्लैनर है कारण यह जरकिंग दिखने हो इसके बीच को बैजेशन क्या होगा तो आप इस बात को भिलकुल याद रखें कि हरेक और गरिशन क्या है आपका SP2 है, due to presence of double bond, समझेरें, और SP2 की और स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर स्वान की चलते क्या है, माला, Tioral Planner है, और दिखान देंगे कि इसकी जो देखने हैं bond length है, 139 Pm है, और यहां वाले जो bond length है, 109 Pm, तो यह bond length due to resonance क्या होगा, हर जेगा क्या होगा, बराबर ही होगा, जड़ा सोचा जाए, जबा स्ट्रक्चर आप resonance यह करेगा, कभी तो यह bond यहां जाएगा, तो फिर 149 Pm बनने वाला है, फिर यह यहां आएगा, मतलब क्या सकते हैं, कि similar bond length है, यहां पर जो ही दिखीगा, यहां महां दिखीगा, इसलिए जो resonance करेगा, कि हर जगा क्या होगा, एक तरज से पाइबॉंड करेक्टर आएगा, हर एक जगा, वह यह दिखीगा, उसके बाद नाइपल मोमेंट इसकी गोला जाता है, आपका डैपल मोमेंट क्या है, जीओ, यहां पर जीओ, अब बात आती ही, बेंजिन का क्या नाम है, बेंजिन को, लेकिन यह जान लिजिए कि इनमारलब की बेंजिन का और भी नाम है, लेकि इस नाम से ज्यादा पफल है, ठिकि अगर आप किताब में भी देखते हो, तो ज्यादा पफल है, कई सवाल भी आता है, तो ज्यादा है, टिकिन हां, इस दो नाम मैं आपको बताऊंगा, वह नाम लीप लेइन लीज़ा रहा हुं तो क्रिशों इक साट रिक्ला स्डैनर हैं तो attempt्र च्रिकर के रौंड है उसी तरह से बादीं की देख रहा है आप 353 पांसं तिंग आपट यह तो बैंजीन क्या है है अब के लिए ब्रेटी के बारे में कुछ बातें आपको धिहान में आगी और यह है उसकिल को सब्सक्राइब कारबन है तो हमका सकते बैंजीन क्या है है और साथ सद कै यह हैं एक एक अरोमाटिक ऑप्द कार्बन टो दिखा हुआ हो यह दिन कैसा है और कंपर्ओं तो है और एसकी इत्ने भी टेरिवेट्स हूं और जिन उत्पनी आप तो कि भाल उच्छ हों देगे फिर यह सब इसका देरिवेट्स कहला हीति अगर माले में किया था हो बेंजीन है C6H6, तो अगर माँ यहां पर लगा दूँ, यहां पर यह इस तरह से है, यहां पर लगा दूँ OH, तो फिनॉल हो गया, अगर वही जगह पर नेट्रो लगा दूँ, कहीं पर, कारबन के राउन यहां भी लग सकता है, मतलो कहीं पर बेंजीन के Relejects, उसके Office Spring, यह कह सकते हैं उसको धीजह था है, तो अगर अरगेंजीन अगरicular Parmooid hagoon all बेंजीनrendreFilm rule, अगर बेंजीन अच्छा सा अइर्गनिक Consolvent अगर है तो किसकी चीज में यह क्या होगा डिजॉल्ब हो जाएगा इसली जैसे कि यह एथाइल अल्कॉल, एथैनोइक आसेड, क्लोरोफोर्म, CHCN3, कार्बन टेक्ट्राप्रोडाइड, मिन्स कर सकते हैं, इथर, यह सब में यह डिजॉल्ब हो जाएगा, यह सब में बता चुका कि यह टॉक्सिक हैं, तो क्या सकते हैं, और SP2-Habridization, इतने नावलेश होना चाहिए बेंजीन के बारें इतना जरूरी है कि इतना तो जरूरी आगें बेंजीन के बारे में, जो मैंने अभी आपको बताया है, इतना जानने से क्या होगा, कि कहीं भी आगया और्गेनिक में, तो बहुत समझने में इक प्रॉब्लम नहीं होगा, कहीं बोलते है, आगे पढ़ेंगे, जैसे इसे 12 में जाएंगे, आले 12 में आपका पहला चेप्टर और्गेनिक क्या मैं पढ़ांगा आपको, हैलोर्केन, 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 वहाँ पर यह सबची चर्चप होगा, कि मतलब कि कौन सा बांड, कार्बन, माल नहीं लिख दिये कि कार्ब होने हाँ पे SP2 है, इसके मासिया रखे और श्रम बंचैन में क्या है, कि बंचैन में आपका कौन सा अर्यधरिद आखॉत है, रेक्साय पर रेक्स आ केश, वहाँ यहां पर जूरी स्धरिक्सिक शर्दिशन र्कशं होता है, इसशुन ह्ता एक्सायप, वहाँ कि प्रडोफे परजेंट नोगे यहां पर खास ग्रूप आकर रेक करते हैं कि अलपर फॉसारे कोई पोजीशन रहते है वा अधो पोजीशन रहते हैं यहां पर कुछ पोजीशन होता है तो उस पोजीशन को बोलते है औरथो पोजीशन प्रेक्टा पोजीशन वहां पे आकर ये एक नपरकौंड न है या टेक किया करते वहाँ पर आते और डिजार प्रोड़क्ट वहाँ पर बनता है, चाहँ रखेंगे, I think आपको बेजिन के बारे में इतनी सी आडिया जरूर होनी चाहिए, इसलिए मैंने आपको दिया कि मैं एक ट्वन्द, जो हेलों के लिए, मैंने एक क्लास उसका लिया, मैं लेने वाला हूं, फेक क्यों बेंजिन रिखना हला है जबात है मत्ते हैं, ह्यक्त नक्तो को बन चेहां देमिंगिस भीया दाते हम कि लिग बाता है?